हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे। आज हम सीओवी का नेक्स्ट लेक्चर स्टार्ट करने जा रहे हैं। आज का टॉपिक है invariance of Euler's equation under coordinate transformation. ठीक है, हमें क्या करना है, जो हमें फंक्शनल दिया रहेगा उसको किसी और उसमें चेंज कर देना है। ठीक है, जैसे एक्स वाई का फंक्शन है, ठीक है, मतलब डेरिवेटिव किसका है, वाई का है। ठीक है, इसको हम चेंज कर देंगे यू वी में। ठीक है, ट्रा क्या करते हैं हम इसको ट्रांस ट्रांसफॉर्म कर देंगे। ठीक है, यू वी में, मतलब वी के डेरिवेटिव में कर देंगे इसको। ठीक है, मतलब हम पहले हमारे पास एफ था, एक्स वाई वाई डैश था, अब हम इसको चेंज कर देंगे हम F U V V dash. ठीक है, ये डी एक्स का फंक्शन है, ये डी यू हो जाएगा। ठीक है, इंटीग्रेशन में जो साइन आएंगे वो यू की लिमिट आ जाएंगे। यहाँ जैसे एक्स की लिमिट है, यहाँ आ जाएंगे यू के, you one you to, यहाँ पे एक्स वन एक्स टू था, यहाँ पर you one you to कर देंगे। ठीक है, तो इसको क्या देंगे हम, जो एक्स और वी क्या था, हम वाई हम you we के फंक्शन लेंगे। जैसे हम पैरामीटर में हम एक ही का फंक्शन ले रहे थे, एक्स एक्स टी का था, ठीक है, वाई भी वाई टी का फंक्शन था। ठीक है, यहाँ हम एक्स और वाई को क्या लेंगे, हम दो वेरिएबल के फंक्शन लेंगे। ठीक है, ट्रांसफॉर्मेशन। ठीक है, अब देखो यह है इनवेरिएंस ऑफ, इसका प्रूफ भी आता है, इसका प्रूफ करने को आता है कि जब हम इसका प्रूफ कैसे करेंगे, हम एक को दूसरे में चेंज कैसे करेंगे। देखो, invariance of Euler's equation under coordinate transformation. ठीक है, अब तो when a functional, a functional है I Y X equal to X one से X two F X Y Y dash D X is transformed by replacing the independent variable. ठीक है, वेरिएबल क्या होंगे, इंडिपेंडेंट होंगे, यू भी इंडिपेंडेंट वेरिएबल होंगे, और by simultaneous replacement of the of the desired of the desired function and the independent variable, then the extremals of the functional, हम एक्सट्रीमल में कोई चेंज नहीं होगा। ठीक है, जैसे हम यू का हमारा जैसे निकल गया v, ठीक है, u हमारा एक्सट्रीमल हमारा u v में चेंज कर रहा है, u इक्वल टू v निकल गया। ठीक है, तो हमने जो x equal to x u v का जो रखा होगा, यहाँ से v इक्वल, तो हमारा देखो x, x क्या हो जाएगा, x u v के फॉर्म में हो जाएगा, y भी y u v के फॉर्म में हो जाएगा। ठीक है, u v के फॉर्म में हो गया। तो हमने क्या करा, तो हमारे पास यहाँ से इन दोनों को सॉल्व करेंगे, u क्या निकलेगा, एक्स वाई के फॉर्म में निकलेगा, ठीक है, और v भी क्या निकलेगा, एक्स वाई के फॉर्म में। ठीक है, तो हम यहाँ पर क्या रख देंगे, इनकी वैल्यू रख देंगे, जो x और v आएंगे उनकी वैल्यू रख देंगे, तो हमारा क्या निकल जाएगा, y के निकल जाएगा। ठीक है, जो हमारा इनिशियल वाला था, जो पहले हमें एक्स वाई में दिया था हमारे पास, वैसे निकल जाएगा। जैसे हम इंटीग्रेशन में हम x इक्वल टू कुछ रख देते हैं, ठीक है, जिसे हम इंटीग्रेट करना होता है कभी पुट करने को रख देते हैं ना। ठीक है, जैसे हमारे पास x आ गया, वन माइनस एक्स स्क्वायर आ गया, तो हमने इसको t ले लिया। ठीक है, तो हमारे पास आराम से इंटीग्रेट हो जाता है, वैसे यहाँ पर भी करना है। ठीक है, अब देखो, तो हमारे पास देखो तो हम बाय यूजिंग फिर क्या करना है, then the extremal of the functional can be obtained by using Euler equation for the transformed integrate, ठीक है। जब हम इसको ट्रांसफॉर्म कर देंगे तो हमारे पास इसको फिर ये आसान, आसान हो जाएगा, ठीक है। इसमें हम यूलर्स इक्वेशन लगा देंगे, ठीक है। जो हम ट्रांसफॉर्म करेंगे यूवी में ट्रांसफॉर्म कर दिया, ठीक है, तो हम इसमें यूलर्स इक्वेशन लगा देंगे। Here, herein lies that so called, तो हम इसको क्या बोलते हैं, हम इस जो हमने ये कंडीशन पढ़ी इसको बोलते हैं हम principle of invariance of Euler's equation, principle of invariance of Euler's equation, ठीक है। लेट देखो, let x equal to x u v, ये पूरा प्रूफ करने का आता है, proof that invariance of Euler equation coordinate transformation, ऐसी प्रूफ करने का आ जाता है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको लिखेंगे, फिर हम क्या करेंगे, let x equal to x u v लिख देंगे ये, और y equal to y u v, जहाँ हमारे देखो जहाँ हम इसको जैकोबियन बोलते हैं, जैकोबियन और एक्स वाई, ठीक है, जैकोबियन तो मतलब जैसे हम एक्स और वी का फंक्शन है, मतलब ये क्या हो जाता है, डेल एक्स बटे डेल यू कम ये, फिर डेल एक्स डिटर्मिनेंट, ये क्या है डिटर्मिनेंट जो हम निकालेंगे, जो हमारे डिटर्मिनेंट है, ठीक है, नॉट इक्वल टू जीरो आना चाहिए, मतलब एक्स और वी हमें वाई हमें ऐसे लेना है, जब हम इसको पार्शियली डिफ्रेंशिएट करेंगे डेल बट्टे del x del u del x बट्टे डेल वी और डेल वाई बट्टे डेल यू डेल वाई बट्टे डेल वी का हम जब डिटर्मिनेंट निकालेंगे, ठीक है। देखो पहले क्या है, डेल एक्स बट्टे डेल यू है, यहाँ पर डेल एक्स बट्टे डेल वी है, यहाँ पर डेल वाई बट्टे डेल यू है और यहाँ पर डेल वाई बट्टे डेल वी है। इसका जो डिटर्मिनेंट निकालेंगे नॉट इक्वल टू जीरो होना चाहिए, ठीक है, ये जीरो नहीं आना चाहिए, हमें एक्स और वाई हमें ऐसे लेना है, ठीक है। अब देखो तो वेयर देखो यहाँ पर लिखा है एक्स यू क्या है, डेल एक्स बट्टे del u del v, x v क्या है, डेल एक्स बट्टे डेल वी, ऐसी ये वाई का भी है, ठीक है। अब देखो अगेन लेट हमारे पास लेट देखो लेट क्या होगा, वी क्या हमने वी डैश है हमारे पास डेल वी बट्टे डेल यू, ठीक है, जैसे वाई डैश हमारा डेल वाई बट्टे डेल एक्स है, यहाँ पर डेल वी डैश ले लिया डेल वी बट, बट्टे डेल यू, ठीक है, अपॉन। अब देखो तो हमारे पास देखो जो हम क्या देंगे, हमने ले लिया तो एक्स हमारा क्या है, x equal to x equal to x u v का फंक्शन है, ठीक है। तो हमारे पास डी एक्स निकालेंगे, ये टोटल डिफ्रेंशिएशन लगेगा इसमें, ठीक है, दो का फंक्शन आ गया, मतलब डेल एक्स बट्टे डेल यू, फिर डी यू बट्टे फिर डी यू आएगा, ठीक है, डी एक्स लिखा है सिर्फ, ठीक है, फिर आ जाएगा प्लस, यहाँ पर आएगा प्लस डेल एक्स बट्टे डेल वी और यहाँ पे डी वी, ठीक है, दो का फंक्शन हो गया। वैसे हम क्या लिखेंगे इसको, यहाँ पर एक्स, इसको शॉर्ट में एक्स यू लिख सकते हैं हम, एक्स यू डी यू, यहाँ से हमने डी यू भी क्या निकाल लिया, कॉमन निकाल लिया, ठीक है। यहाँ से अगर हम डी यू भी कॉमन निकाल लेंगे देखो X U plus X V upon ये वी डैश लिख देते हैं और ये डी हो जाएगा। देखो यहाँ से डी यू निकाला तो यहाँ अपॉन में आ जाएगा डी यू, ठीक है, और ये यहाँ पर हट के ये बाहर आ जाएगा, ठीक है, तो वही लिखा है। और यहाँ पर देखो वी डैश क्या था, D V upon D U था, ठीक है, हमने इसको वी डैश ले लिया, ठीक है, तो हम यहाँ पे यही लिखा है। देखो डेल एक्स तो हमारे पास आएगा X U D U plus X V D V. यहाँ से फिर हमने डी वाई निकाला तो डी वाई देखो डी वाई आएगा, ये वाई भी यू का फंक्शन है, डेल वाई बट्टे del U D U plus del Y बट्टे डेल वी डी वी, और यहाँ पे देखो डेल यू बट्टे D U plus del V बट्टे डी वी, ठीक है। तो यहाँ से देखो इसको भी हम क्या लिख सकते हैं, देखो फिर देयरफॉर डेल एक्स लिख लिया इन्होंने, X U plus X V D V upon D U, और डी यू क्या है बाहर है, जैसे हमने यहाँ से कॉमन निकाल लिया तो हमारे पास होगा, यहाँ से कॉमन निकालने के बाद जो हमने अभी बनाया था वैसे हो जाएगा, ठीक है। मतलब हम इसको वी डैश लिख देते सीधा इन्होंने वी डैश, तो हमने सीधा इसको वी डैश लिख लिया, और यहाँ से वाई डी वाई भी क्या हो जाएगा, यहाँ से यहाँ से भी हम क्या निकालेंगे, डी यू कॉमन निकालेंगे, डी यू कॉमन निकाला तो हमारे पास क्या आएगा, Y U plus Y V और ये वी डैश, ठीक है। तो उन्होंने लिखा y U plus Y V V dash D U, ठीक है। इन्हें इक्वेशन दे दिया, इसको वन दे रखी है, इसको इसको टू दे रखी है, ठीक है। ये पूरी इक्वेशन इसके यहाँ से ये वन है, ये टू है, इसको थ्री ले लिया इन्होंने, इसको थ्री। अब देखो तो हमारे पास देखो वाई डैश क्या होगा हमारे पास, देखो और हमारे पास देखो अब देखो वाई डैश क्या आएगा हमारे पास, वाई डैश होगा, वाई डैश सॉरी क्या हो गया, वाई डैश हमारे पास डी वाई बट्टे डी एक्स है, तो हम क्या लिखेंगे डी वाई की वैल्यू और डी एक्स की वैल्यू रख देंगे, ठीक है। तो हमारे पास देखो क्या आएगा, डी वाई बटे D X del U plus Y sorry Y U plus Y V V dash और Y U plus Y V V dash, D U से डी यू कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। मतलब देखो ये D U upon D U होगा ना, यहाँ पे D U upon D U आ जाएगा, ठीक है, इसमें भी डी यू है, यहाँ पे भी डी यू है, ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास सिर्फ वाई डैश ये आ गया हमारे पास, ठीक है। अब देखो इन सबके जो जो वैल्यू रखी है, जो जो वैल्यू ले रखी है हमने, इन सबको जो हमने वन टू थ्री जो वैल्यू रखी है, इनमें जो इनिशियल इक्वेशन दे रखी है इसमें इसको पुट कर देना है, ठीक है, इसमें इसको पुट कर देंगे। अब देखो इनिशियल वैल्यू में पुट कर दिया तो हम क्या लिखे गए एक्स वन एक्स टू जो आई था X one X two F X Y Y dash D X, तो हमारे पास देखो किसमें चेंज हो गया, किसमें चेंज हो गया हमारे सारा, देखो हमारे पास किसमें चेंज हो गया है, यू में चेंज हो गया, लिमिट किसमें आएगी, यू की आएगी, डी यू आएगा। यहाँ पर देखो यहाँ पर क्या है, एफ का डी एक्स है, यहाँ पर ये क्या है डी एक्स है, ठीक है। तो डी एक्स की वैल्यू रखेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा, डी यू आएगा, मतलब लिमिट किसकी आएगी, यू की लिमिट आएगी, यू वन से यू टू, ठीक है। तो एफ क्या हो जाएगा, एक्स की जगह पे एक्स यू वी, वाई की जगह पे Y U V, Y dash की जगह पे जो हमने वैल्यू निकाली थी ये Y U plus Y V V dash upon X U plus X V V dash, और यहाँ पर ये जो हमारा डी एक्स था, डी एक्स की वैल्यू ये y u plus y v v dash d u, ठीक है। और ये हमारे पास जब एज्यूम्ड हमने माना जब x equal to x one था तो u equal to u one हो गया, और x equal to x two था तो u equal to u two हो गया, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, दूसरा फंक्शन में जाएगा g u g u v v dash के फॉर्म में बन गया डी यू, ठीक है। यहाँ पे एफ क्या था, x y y dash d x था, और यहाँ पे यू वी के फॉर्म में बना सिर्फ, तो यू वी के फॉर्म में बनेगा तो हमारे पास क्या आएगा, डी जी क्या आ जाएगा u v v dash d u, ठीक है। तो हमारे पास न्यू टी न्यू फंक्शनल क्या बन गया हमारे पास, आई वी, जहाँ पे यहाँ पे लिखते थे ना हम आई वाई एक्स, ठीक है, मतलब हम वाई एक्स निकालते थे, एक्सट्रीमल वाई एक्स निकलता था, यहाँ पर क्या निकलेगा, why you के फॉर्म में निकलेगा, ठीक है। तो हमने y v u, u one से u two, g u v v v dash d u, ठीक है। तो इक्वेशन सेवन, अब इसमें क्या लगा देंगे हम, यूलर्स इक्वेशन लगा देंगे, ठीक है। यूलर्स इक्वेशन डेल, और ये यहाँ पर क्या है, वी डैश किसका है, वी का है, मतलब हमारे पास क्या आएगा, पार्शियली डिफरेंशिएट। तो हमारे पास जैसे हम लिखते थे, लिखते थे डेल एफ बटे डेल एक्स, ठीक है, यहाँ पर वाई लिखते थे और माइनस डी बटे डी एक्स डेल एफ बटे डेल वाई डैश लिखते थे इक्वल टू जीरो, ठीक है। मतलब वाई डैश जो, जो हमारा सॉरी डिफ्रेंशिएट था क्या था, वाई डैश था, तो हम वाई के वाई लिखते थे, ठीक है। और हम हमारे इंटीग्रेट किसमें था, एक्स के फॉर्म में था, तो यहाँ पे डी बटे डी एक्स आता था। तो यहाँ पर क्या है, यू है, तो हम क्या लिखेंगे इसको, यू और वी, ठीक है। तो आ जाएगा डेल जी बट सॉरी ये आएगा डेल होगा, ठीक है, partially differentiate del g del g बटे del v minus del d u but differentiation u के रिस्पेक्ट में डेल जी बटे del v dash equal to zero, equal to zero, ठीक है। ये इस ये आर्टिकल कुछ था, आर्टिकल 1.6 था, ठीक है। मतलब जो change of variables can be made directly integral representing the above functional, ठीक है। मतलब ये क्या, ठीक है, ये जब कॉम्प्लिकेट हमारे पास क्या आएगा, कॉम्प्लिकेट आ जाएगा, तो उसको ज़्यादा अच्छे ढंग से सॉल्व करने के लिए इसका यूज़ कर सकते हैं हम, ठीक है। अब देखो जैसे एग्जांपल देख लो, find the extremals of the functional theta one से theta two r square plus r dash square की power one by two d theta where r equal to r theta और r dash equal to d r बटे डी थीटा, ठीक है। हमें क्या दे रखा है, ये आर और थीटा के इसमें फंक्शन दे रखा है, ठीक है। आर और थीटा मतलब अगर देखो आर थीटा तो हम जैसे इसका इंटीग्रेशन देखो, इसमें अगर यूलर्स इक्वेशन लगानी होती तो हम ये वाले लगाएंगे, आर डै, आर डैश दे रखा है, मतलब हमारे पास क्या दे रखा है, मतलब वाई डैश के पे आर डैश दे रखा है, तो हमारे पास क्या बनेगा, ये अगर हमने इसको जी ले लिया, जी डेल जी बट्टे डेल आर माइनस डी बट्टे डी थीटा डेल जी बट्टे D R dash equal to zero, ठीक है। अगर हम इसको इनिशियली यूलर्स इक्वेशन में करना चाहें तो ऐसे कर सकते हैं। अब देखो अगर हम इसको दूसरे में चेंज कर दें, आर और आर और थीटा को दूसरे में चेंज कर दे, एक्स और वाई में, ठीक है। तो लेट हमने ले लिया, हमें आर आई आर थीटा के फॉर्म में दे रखा है, मतलब जो हमारा निकलेगा हमारे पास आर थीटा के फॉर्म में निकलेगा। देखो किसके रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन है, थीटा के, मतलब जैसे वाई एक्स निकला था एक्सट्रीमल, यहाँ आर थीटा के फॉर्म में निकलेगा एक्सट्रीमल, ठीक है। तो हमने इसको चेंज कर दिया, हमने एक्स और वाई में इसको चेंज कर दिया। लेट एक्स रख दिया हमने, x equal to r cos theta and y equal to r sine theta. तो हमने लिखा डी एक्स बटे डी थीटा निकाला हमने, ठीक है, डी एक्स बटे डी थीटा निकाला तो हमारे पास क्या आएगा, माइनस आर, पहले इसको अगर माना हमने सिर्फ डी एक्स निकाला, ठीक है, डी एक्स क्या हो जाएगा, आर दो का फंक्शन है, एक्स किसका आर और थीटा का फंक्शन है, यहाँ पर हो जाएगा r into minus sine theta पहले इसके रिस्पेक्ट में, ठीक है, मतलब डी थीटा आ जाएगा प्लस आर डैश, यह क्या आ जाएगा डी आर कॉस थीटा, ठीक है, डी आर कॉस थीटा हमने डी थीटा हमने यहाँ से कॉमन निकाल लिया, तो डी एक्स बटे डी थीटा यहाँ पर भी रख दिया, तो minus r sine theta plus d r बटे डी थीटा आर डैश लिख देता, आर डैश कॉस थीटा, ठीक है। तो ये लिख रखा है इन्होंने डी एक्स बटे डी थीटा, तो डी एक्स बटे डी थीटा मतलब ये फर्स्ट फंक्शन हो गया, ये फर्स्ट फंक्शन, ये सेकंड फंक्शन, ठीक है। तो first function, first function inti sorry differentiation of second minus हो जाएगा, माइनस साइन थीटा होता है, फिर differentiation of first function r dash हो जाएगा डी आर बटे डी थीटा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आर डैश और ये फर्स्ट फंक्शन सेकंड फंक्शन, ठीक है। अब देखो तो हमारे पास डी डी एक्स बटे डी थीटा ये आया, ठीक है। वैसे ही डी आर बटे डी थीटा निकालेंगे, क्योंकि देखो थीटा है ना यहाँ पे, तो हमने थीटा के फॉर्म में इंटीग्रेशन करा इसे, ठीक है। डी वाई बटे डी थीटा निकाला तो हमारे पास आएगा r cos theta plus r dash sine theta, ठीक है। तो हमने इसको स्क्वायर करके प्लस कर दिया, ठीक है। डी एक्स बटे डी थीटा का स्क्वायर प्लस डी एक्स बटे डी वाई बटे डी थीटा का स्क्वायर करा तो हमारे पास क्या आएगा, देखो तो हमारे पास आएगा, देखो r square plus r dash square, देखो हमारे पास क्या आएगा, स्क्वायरिंग करके प्लस करेंगे, ठीक है। देखो a square plus b square यहाँ पर लगाया हमने, ठीक है। ये क्या बनेगा, पूरा स्क्वायर बनेगा, ये इसका स्क्वायर मतलब ये इसका पूरा का स्क्वायर, तो ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, तो हमारे पास देखो आएगा r square sine square theta plus r dash का square plus into cos square theta प्लस यहाँ पे इसके साथ प्लस भी कर देते सीधा, तो r square sine square theta sorry cos square theta आएगा, plus r dash square sine square theta, ठीक है। तो देखो यहाँ से आर स्क्वायर कॉमन निकाला तो ये वन, ठीक है, इन दोनों को प्लस करा, sine square theta plus cos square theta one, वैसे ही आर डैश स्क्वायर कॉमन निकाला so cos square theta plus sine square theta equal to one हो जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास इन्होंने ये लिखा है आर स्क्वायर प्लस, यहाँ से देखो मेन मकसद इनका ये जो वैल्यू दे रखी है इसकी वैल्यू निकालना है, ठीक है, r square plus r dash square. तो हमारे पास देखो क्या आया, एक्स, अगर हम स्क्वायर डी एक्स, तो d x square plus d y square upon d theta का स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। मेन मकसद तो ये है। तो अगर हम इसका ये करें हाफ कर दे, मतलब इसकी पावर वन बाई टू ले ले, तो हमारे पास क्या आएगा, d x square plus d y square upon d theta, मतलब इसकी पावर वन बाई टू और यहाँ से थीटा से ये इंटू और डी थीटा रहा, यहाँ से ये कैंसिल हो गया, ठीक है। और हम यहाँ से फिर अगर डी एक्स स्क्वायर कॉमन लेंगे तो हमारे पास देखो मेन मकसद यही है। तो हम देखो जो थीटा था एक्स के फॉर्म में बन गया हमारा, ठीक है, हमें एक्स के फॉर्म में बनाना है इसको। तो जब theta equal to theta one है तो x equal to x one ले लिया, जब theta equal to theta two है तो हमने x equal to x two ले लिया, ठीक है। तो थीटा वन, तो ये हमारे देखो किसमें चेंज हो गया, d x by d theta का whole square plus d y बटे d theta, sorry d theta का होल स्क्वायर की power one by two d theta, ठीक है, यूजिंग थ्री, ठीक है, जो इन्होंने इक्वेशन लिख है यहाँ पे, यहाँ पे इनका यूज कर दिया, ठीक है। जो हमने जैसे लिया था अभी तो डी थीटा जैसे, तो हम यहाँ से डी थीटा कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से कॉमन लेने के बाद यहाँ से स्क्वायर रूट से एक थीटा कट जाएगा, डी थीटा से डी थीटा कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ से डी एक्स स्क्वायर कॉमन लिया, ठीक है, यहाँ से इन्होंने देखो डी एक्स स्क्वायर कॉमन लिया, ठीक है, उसकी पावर भी क्या हो जाएगी वन बाई टू, और यहाँ पे वन प्लस ये वाई डैश स्क्वायर बन जाएगा, ठीक है, वाई डैश स्क्वायर की पावर वन बाई टू, तो हमारे पास क्या बन जाएगा, ये डी एक्स निकल गया, वन प्लस वाई डैश का स्क्वायर की power one by two d x बन गया, और इंटीग्रेशन भी एक्स से एक्स वन से एक्स टू है, ठीक है, तो वही लिखा है देखो यहाँ से यूजिंग फोर, हमने फोर को यूज करके हमारे पास ये निकल गया। अब देखो तो हमारे पास क्या बन गया, जे वाई एक्स में बन गया, ठीक है, हमारे पास किसका फंक्शन बन गया, आर थीटा से हमारे पास क्या बन गया, वाई एक्स का फंक्शन बन गया, ठीक है, जो एक्सट्रीमम निकालना है हमने। अब देखो ये ज़्यादा सिंपल हो जाएगा हमारा, ठीक है, यहाँ से देखो दो करने पड़ते हैं, फिर हमने क्या करना पड़ता है, अगर इसको यूज करते हैं तो हमारे पास इतना लंबा हो जाता है, ठीक है, थोड़ा सॉल्व करने में क्या होती है, कठिनाई हो जाती है हमें। यहाँ से देखो ये वाला तो हो जाता, ठीक है, यहाँ से देखो इसको क्या करना पड़ता है हमें, डिफ्रेंशिएट करना पड़ता, ठीक है, यू वी के फॉर्म में इसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ता और इसमें हम इसमें कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा हो जाती है, ठीक है, फंस भी जाते हैं, तो इन्होंने सिंपल कर दिया इसे। देखो एक्स वाई में चेंज करके अब देखो सिर्फ इस, इसको करना पड़ेगा। ये फ्री फ्रॉम क्या है, देखो यहाँ से फ्री फ्रॉम एक्स और वाई है, ठीक है, ये हमने फंक्शनल का स्टार्टिंग में बताया था, फ्री फ्रॉम एक्स वाई है, तो हमारे पास देखो जो वाई एक्स निकलेगा इसी फॉर्म में निकलेगा, ए एक्स प्लस बी। अगर करना भी ना चाहे देखो यहाँ से देखो वाई एक्स क्या निकला, ए एक्स अपॉन बी के फॉर्म में ही निकला, ठीक है। यहाँ से देखो, यहाँ से वैसे भी ये क्या हो जाएगा, ये पार्ट जीरो हो जाएगा, यहाँ से क्या हो गया, ये पार्ट जीरो हो गया, हमारे पास ये पार्ट रहा, ठीक है। जब हम इसको करेंगे, इसको जब सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा सिर्फ, और ये पहले भी कर चुके एक बार, ठीक है, लाइन इंटीग्रल, ये लाइन इंटीग्रल स्ट्रेट लाइन, ठीक है, जो हमारे पास निकली थी, ठीक है। तो y equal to C two, C two x plus C three, तो हमारे पास किस फॉर्म में निकला, मैंने बोला था फ्री फ्रॉम एक्स और वाई है, तो हमारे पास क्या निकलेगा, y x equal to A x plus B ही निकलेगा, ठीक है, ये एक स्ट्रेट लाइन ही निकलेगी, ठीक है। यहाँ पर स्ट्रेट लाइन निकल गई, वाई एक्स जो हम इसमें लिमिट लगाएंगे तो वाई इक्वल टू ये निकल गया हमारे पास, y x equal to C two x plus C three लिख रखा है इन्होंने, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, इनकी क्या रख देंगे, वैल्यू रख देंगे, ठीक है। जब एक्स की जगह पे जो हमने x equal to r sine theta लिया था वो रख देंगे, और एक्स, एक्स की जगह पे आर कॉस थीटा, हमें तो आर और थीटा के फॉर्म में करना है ना, हम तो अपने सिंप्लीफिकेशन के लिए एक्स और वाई में चेंज करा, लेकिन हमें आंसर क्या लिखना पड़ेगा, आर और थीटा के में लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो हमारे पास आंसर आएगा r sine theta C one r cos theta plus C two, ठीक है। हम constant C one C two कुछ भी ले सकते हैं, ठीक है, कांस्टेंट ए बी भी कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। तो हमने यहाँ पे C one r cos theta plus C two ले लिया, ठीक है। तो हमारे पास फंक्शनल क्या आएगा, ये आ जाएगा, ठीक है हमारे पास। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन भी आर और के फॉर्म में, यहाँ से देखो यहाँ तक तो सेम है, ठीक है। हमारे पास ये देखा है r sine theta r square plus r dash square की power one by two d theta by using transformation r. यहाँ पे देखो ट्रांसफॉर्मेशन दे भी रखा है, किसको किस में चेंज करना है, x equal to r cos theta और y equal to r sine theta, इन्होंने बोल रखा है कि ये लेना है, ठीक है। जहाँ पर बोल नहीं रखा होगा वहां पर अपनी मर्जी से हमें लेना पड़ेगा, ठीक है। तो हमने देखो इसको लिया, तो हम पास देखो जो इतना तो हमने पहले देख लिया था, ठीक है, ये आ गया, ठीक है, वहां पर ये आ गया, ठीक है। अब देखो यहाँ से हम, यहाँ से हम आर, आर यहाँ पर आर साइन थीटा, यहाँ पर क्योंकि आर साइन थीटा है, आर साइन थीटा की क्या हो जाएगा वाई, यहाँ पर वाई रहा, बाकी का बाकी सारा सेम है, ठीक है। यहाँ पर आएगा y into one plus y dash square की power one by two d x, ठीक है। बस यहाँ पर क्या है, वाई एक एक्स्ट्रा आ गया, ठीक है। अब हम पास, हम पास वाई एक्स के फॉर्म में बना, ठीक है, वाई एक्स के फॉर्म में बनाए, ये हमारे पास जे वाई एक्स के बन गया, एक्स वन से x two y one plus y dash की वाई डैश स्क्वायर की power one by two d x.
देखो हमारे पास क्या निकला, अब देखो f x y y dash हमारे पास क्या निकला, y into one plus y dash की वाई डैश स्क्वायर की पावर वन बाई टू, ठीक है। तो इसमें यूलर्स इक्वेशन ये वाली मत लगाना, मैंने बोला था जब फ्री फ्रॉम एक्स भी है और जब प्रोडक्ट फॉर्म में है, ठीक है, प्रोडक्ट में है ना देखो, तो हम हाँ उसमें ये वाली लगाना, डी बट्टे d x f minus y dash del f बट्टे del y dash equal to zero, ठीक है। ये वाली लगाओगे तो हमारे पास सीधा यहाँ तक ये हमारे पास सिंपली ये निकल जाएगा। देखो कैसे, इतना यहाँ पर देखो, यहाँ पर डी बटे डी एक्स, यहाँ पर ये फंस गए हम, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, हमें first upper limit lower limit u upon v के फॉर्म में इसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, ठीक है। तो हमारे पास देखो यहाँ पर हम फंस गए, अब देखो यहाँ से सीधा निकल सकते हैं हम, ये जो यूलर्स इक्वेशन निकली थी one plus y dash del f बट्टे ये डेल एफ बट्टे डेल डेल एफ बट्टे del y dash equal to c, क्योंकि डी बट्टे डी एक्स था यहाँ पे कांस्टेंट आ रहा था, ठीक है। तो देखो एफ एफ हमारे पास क्या है, y into one plus y dash square under root लिख दो, ठीक है, अंडर रूट लिख दो सीधा, माइनस वाई डैश। अब देखो ये क्या हो जाएगा, वाई कांस्टेंट है, ये वाई इंटू में रहेगा, और जब इसको हमने इतना तो कर ही रखा है, ये क्या हो जाता है y dash upon under root one plus y dash square, ठीक है, इक्वल टू ये कांस्टेंट है, ठीक है, ये कांस्टेंट सी स्क्वायर ले लो, ठीक है, इसको ये कांस्टेंट हो गया हमारा सी स्क्वायर, ठीक है, इक्वल टू सी स्क्वायर है हमारे पास, ठीक है। अब देखो इसको क्या लेना है, यहाँ क्या लेना है, इसका एलसीएम ले लेना है, ठीक है। यहाँ इसका एलसीएम लेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, जब इसका एलसीएम लेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, देखो y into one plus y dash square, और यहाँ पर क्या था y dash into y, y dash आ रहा था, अपॉन आ रहा था one under root one plus y dash square, इसका तो यहाँ एलसीएम ले लिया तो ये अपॉन में पूरा रहा, यहाँ पर जाएगा y y dash square upon under root one plus ये वन प्लस वाई डैश का स्क्वायर, ठीक है। अब देखो जब इसको अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो इससे ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, ये पूरा कैंसिल हो गया, तो हमारे पास क्या रहेगा, जब देखो अंदर मल्टीप्लाई करा तो हो जाएगा y इंटू यहाँ पर y भी मल्टीप्लाई होगा, इससे ये पॉजिटिव का है ये नेगेटिव का है, इससे ये कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास सिर्फ क्या रहा, तो हमारे पास देखो क्या रहा, सिर्फ y रहा, हमारे पास क्या रहा, सिर्फ y upon under root one plus y dash का square equal to c square, c into c है सिर्फ, ठीक है, इंटू सी है, यहाँ पर क्या है सी। अब देखो यहाँ पर जब स्क्वायर लेंगे, देखो स्क्वायर लिया हमने तो हमारे पास स्क्वायर लेने के बाद हमारे पास क्या है, देखो हमारे पास आया था y under root one plus under root one plus y dash square equal to c आया था, ठीक है। इसको नीचे लाने के बाद स्क्वायर ले लेना है, y square upon c square equal to one plus y dash square हो जाएगा, ठीक है। जब इसको ये वन को इधर लेके आएंगे तो y dash square equal to y square minus c square upon c square, ठीक है। देखो यहाँ पर माइनस वन हो जाएगा, यहाँ से इसके एलसीएम लेंगे y dash square minus c square upon c square, ठीक है। देखो हमारे पास सीधा ये आ गया, यहाँ पर देखो यही लिख रखा है ना उन्होंने, देखो one plus y dash square equal to y square upon c c one square लिखा है, हमें सी स्क्वायर लिखा था यहाँ पे ना सी वन स्क्वायर लिख दिया, ठीक है। तो डी वाई बटे d x y dash square minus c one square upon c one square की पावर वन बाई टू हो गया, ठीक है। स्क्वायर रूट हटा दिया, सॉरी कहाँ चले गए, ठीक है, सॉरी बैक हो गया था। अब देखो तो हमारे पास देखो यहाँ हमारे पास क्या लिया हमने, तो देखो डी वाई बटे डी एक्स रहा क्योंकि अंडर रूट अंडर रूट लगाने के बाद y y square minus c one square upon c one square की पावर वन बाई टू, ठीक है। तो हमारे पास डी वाई वाई वाला वाई के साथ एक्स वाला उधर आ जाएगा, ठीक है। तो d y upon y square minus c one square की power one by two equal to d x upon c. तो ठीक है, जब इसको इंटीग्रेट करेंगे, integration of under root x square minus a square d square क्या होता है, देखो integration of one upon under root x square minus a square का फॉर्मूला क्या होता है, log x plus under root x square minus a square होता है, ठीक है। तो देखो हमने, तो हमारे पास क्या आएगा, लॉग, देखो लॉग एक्स पे क्या है, y y square minus c one का स्क्वायर की power one by two equal to, यहाँ पर देखो ये क्या हो जाएगा, constant one upon x upon c one हो गया, प्लस ए कांस्टेंट क्या आएगा, अलग से आएगा, वो क्या हो गया, सी टू हो गया, ठीक है। ये कांस्टेंट, एक और कांस्टेंट आएगा, वो क्या होगा, c two, c one and c two are being arbitrary constant, ठीक है। अब क्या अब क्या रखेंगे, जहाँ जो जो हमने वैल्यू ली थी x equal to r cos theta y equal to r sine theta लिया था, तो वही हमने इस एक्सट्रीमल में पुट कर देना है, ठीक है। वाई की जगह पे हमने आर साइन थीटा लिख दिया, r square sine square theta हो जाएगा माइनस सी वन स्क्वायर की पावर वन बाई टू, और यहाँ पर सी टू प्लस का जाएगा ये कांस्टेंट सी टू प्लस, देखो ये सी टू, ये सी टू प्लस आर, और एक्स पे कितना है r cos theta upon c one, ठीक है। तो हमारे पास क्या निकल गया, ये फंक्शनल निकल गया जो हमें extremal for the given functional, जो हमें फंक्शनल दिया था इसके लिए हमारा एक्सट्रीमल निकल गया, ठीक है। थैंक यू फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो please like share and subscribe. Thank you.